हलो स्टुडेंट्स आप सभी को सूप्रभात गुड़ मॉर्निंग नमस्कार बच्चो 12th बिजनेस स्टुडी की पहले यूनिट हम पढ़ रहे हैं प्रबंद की प्रकृती और महत्वा और प्रबंद की प्रकृती और महत्वा में अभी तक हमने कल की क्लास में पहुत सारी चीजी हमने देखी अभी तक हम प्रबंद का आसे उसकी परिभासा उसका महत्व उद्देश से इनकी बारे में हम समझ चुके हैं और कल की क्लास में मैंने आप लोगों को प्रबंद के प्रमुकारे और सहयकारे इन दोनों के बारे में विस्तार पुरोग बताया प्रबंद जो भी कारे करता है तो वो कितने प्रकार की होते हैं तो वो दो प्रकार की उसके कारे हैं प्रमुकारे और दूसरे सहयकारे तो प्रमुकारे कौन-कौन से हैं वो कल मैंने बताया था नियोजन, संगठन, निवक्तिकरन, निरदेशन और नियंत्रन ये पाच प्र क्लास में हम देखने वाले हैं कि प्रबंद प्रसाशन और संगठन इन में क्या अंतर है आपने प्रबंद सब्द भी सुना है प्रसाशन सब्द भी सुना है और संगठन सब्द भी सुना है लेकिन इन तीनों सब्दों में क्या आर्थ है इन तीनों का मिनिंग है आज हम उसकी का वेलकम है स्टार्ट करते हैं हमारी क्लास ठीक है देखिए प्रसाशन प्रबंद और संगठन तिनों में अंतर है पहला कारे के आधर पर हम देखेंगे तिनों में क्या अंतर है कारे के आधर पर प्रसाशन क्या कारे करता है प्रसाशन उपक्रम के उद्देश्यों तथा नीतियों को निर्धारित करता है उपक्रम मतलब व्यापार करने वाला जो संस्था है वो उपक्रम कहलाती है तो प्रसाशन क्या करता है उपक्रम के उद्देश्यों तथा नीतियों का निर्धारन कर प्रबंद का कार्य देख लेते हैं प्रबंद अब क्या करता है जो लक्ष निर्धारित है निर्धारित लक्षों की पूर्ती हेतु संगठन का नेत्रत्व तथा मारगदर्शन करता है प्रसासन के द्वारा जो लक्ष निर्धारित किये गए हैं उन लक्षों को पुरा करने क के लिए संगठन का नेत्रत्व करता है और मारगदर्शन करता है अब संगठन पर चलते हैं संगठन का क्या कार्य है संगठन उत्पत्ति के विभिन्य साधनों में समन्वय स्थापित करता है उत्पत्ति मतलब जो भी वस्तू का उत्पादन करना है या जो भी कार्य करना है त ये तीनों के कारे अलग-अलग हो गए, दूसरे point पर चलते है, इस्थती प्रसासन संस्था का मस्तिस्क है, प्रसासन है वो संस्था का क्या है, मस्तिस्क जैसे हमारा सरीर, इस सरीर में मस्तिस्क का काम क्या है, सोचने का काम है, निर्ने लेने का काम है, इसी प्रकार से प्रसा संस्था की आत्मा है बिना आत्मा की जिस प्रकार से हमारा सरीर जिंदा नहीं रह सकता उसी प्रकार से बिना प्रवंदन के कोई भी उक्रम जिंदा नहीं रह सकता और तीसरा है संगठन संस्था का सरीर है संगठन संस्था का सरीर जैसे अभी हमने इसके पहले संगठन के कारे में देखा था कि संगठन क्या करता है उत्पत्ति के साद्रों में समन्व इस्थाबित करता है तो जो भी हम कारे करते हैं तो कारे में हमारा पूरा सरीर लगा है और इन सारे सरीर जो है सारे सरीर के जितने उसको देखती है कि और काटा निकलता है तो इसी प्रकार से जो संगधन है वो क्या है उपकरम का एक शरीर है जो कि मिल करके काम को पूरा करते हैं कि तो प्रसासन मस्तिसक हो गया प्रबंद आत्मा और संगठन शरीर छेत्र के बारे में देखेंगे तो प्रसासन इसका छेत्र विस्त्रत है प्रसासन तो बड़ाई होगा प्रबंद का छेत्र कैसा इसका छेत्र नीतियों के किर्यान्वित तक सीमित है प्रसासन के द्वारा जो नीतियां बनाई गई है उन नीतियों को संगठन के माद्यम से किर्यानवित करवाना वहां तक है इसका काम और संगठन इसका छेतर कैसा है संकुचित है तीसरा है इस्तर इस्तर में प्रसासन उच्छे इस्तर ये कारे करता है जितने भी उच्छे इस्तर ये मतलम नीतियों का निधारन करने वाला उद्देश योका निधारन करने वाला काम उच्छी स्तरी होता है तो प्रसासन के द्वारा किया जाता है प्रबंध मद्ध इस्तरी कारे करता है उच्छी स्तर के बाद जितने भी कारे मद्ध में इस तरके वो प्रबंध के द्वारा किया जाता है और इसका इस्तर प्रसासन तथा प्रबंद के आपसी सहयोग से तय होता है प्रसासन और प्रबंद यह दोनों जो तय करते हैं वो संगठन के द्वारा किया जाता है नीतिया यह नीतिया निर्धारन से संबंद रखता है नीतियों का निर्धारन किया जाता है प् और यहां उसको कार्यानवित करने वाला है उसको कारे में परिवर्तित करने वाला है तो यह पाच आधार पर हमने प्रसासन प्रबंद और संगठन में अंतर देखा यह बहुत ही important question है परिक्षा के दरश्टी कौन से कई बार परिक्षा में आ चुका आया तो तीनों के बारे म में पूछ लिए आयता है तो हम यदि समझ गए हो तो आसान इसे इसका अंसर लिख सकते हैं कि चलिए दूसरे नंबर पर आ जाते हैं प्रबंद के सामाजिक उत्तरदाईतों को समझाईए प्रबंद कोई उपकरम हो उस समाज में रहकर के ही काम करता है कि कोई सा भी उपकर तो क्या है कोई भी जंगल में रहकर के उत्पादन कर सकता है लेकिन उसको अपना मटेरियल तो समाज में ही बेचना पड़ेगा उसका समाज से गहरा संबंद है बिना समाज के उत्तरदाईतों क्या है मतलब समाज के उसके क्या उत्तरदाईतों है प्रबंद के सामाजिक उ उन कारें से हैं जो एक प्रबंदक को समाज के विभिन वर्गों के प्रती करने चाहिए एक प्रबंदक को समाज के प्रती क्या काम करना चाहिए वही कारे समाज के प्रती उत्तरदाईतों होते हैं कौन-कौन से कारे हैं, नंबर एक, उपभोकताओं या गरहकों की प्रती दाईत हो, बहुत जो कस्टमर है, जो उपभोकता है, जो उसकी वस्तों को खरीद रहा है, उसका उपभोक कर रहा है, तो उन गरहकों या उपभोकताओं की प्रती प्रबंद का ये दाईत होता है, कि दूसरा दाइतु क्या है करमचारियों के प्रति दाईतु क्या है करमचारी कोन है करमचारी उसके उपकरम का एक حिस्सा है उसका एक अंग है य incapable अपने आपकाण नहीं कर सकता वो कोई भी कारे को अंजाम कर्मचारियों के माद्यम से ही देता है तो कर्मचारी यदि खुश रहेगा तो उसका उक्रम विकास की और अग्रसर होगा कर्मचारी मन लगा के काम करेगा और कर्मचारी कम मन लगा के काम करेगा जब उसको एक आदर्स वेतन दिया जाएगा जिससे कि वो अपने परिवार का पालन पुशन कर सके अपना जीवन इस्तर उच्च कर सके तो उसको एक तो अच्छा वेतन दिया जाए कारे करने की उत्तम व्यवस्था हो उसके भविश्य के प्रतिचिंता हो उसके फ्यूचर उसकी जो नोक्री है वो इस्थिर हो एसी बहुत सारी बाते कर्मचारियों पर लागो होती है समय समय पर उनको बोनस कमिशन प्रोफिट में हिस्सा दिया जाए तो कर्मचारी क्या होता है यह कर्मचारियों के प्रति प्रभंद के दाई तो होते हैं जिसी की कर्मचारी खुश रहता है मनलागा के काम करता है कर् का विकास होगा तीसरा उक्तरदाई हो इनसधारिंप्ती subscribe जिन्होंने कमपनि को पुझी कार्य करने के लिए कोई विक्ती किसी Players के it major क्रेंददा है क्योंकि उसको उसको पर सधरियों को उनके हिस्से का लाब बदान करें सासन के प्रति वह सासन नीतिया बनाता है सरकार के प्रति या सासन के प्रति प्रभंद का यह उत्तरदाई तो बनता है कि वो हो सरकार के द्वारा बनाए गए नियमों का पालन करे और दूसरा सरकार को समय समय पर टेक्स भरे यह दो ही महत्पुन कार है सरकार के द्वारा बनाए गए नियमों का पालन किया जाए और दूसरा समय पर टेक्स का बुक्तान किया जाए यह है पूरतिकरताओं के प्रति जो भी उपकरम हैं उसमें कोई से भी वस्तो बनाई जा रही हो तो पूरतिकरता मतलब थोग व्यापारी से या raw material कहीं से खरीदा जाता है उनसे वो supply किया जाता है तो वो पूरतिकरने वाले हैं तो पूरती करता हुए प्रति प्रभेंदह का ये दाइत हो है कि उनको समय पर उनका पैसे का भुकतान किया जया आपने माल खरीद लिया और उनको अप भुकतान समय पर नहीं करेंगे तो अगले माल की Responsive由 समय आपको नहीं करने वाले और इससे आपका काम प्रभाइद होगा तो आप समय पर जैसे आपके पास पैसा आया आप उनका भुक्तान कर दे ताकि वह आपको अगली जो पूरती वह आसानी से कर सके स्वयम के प्रती क्या उत्तरदाईत है इतनी मगजमारी हम किसके लिए कर रहे हैं स्वयम के प्रती लाप कमाने के लिए कोई भी व्योसाय लाप कमाने के लिए तो यदि लाप कमाओगे तभी तो अपनी व्योसाय को जिंदा रख पाओगे तो स्वयम की प्रती ये उत्तरदा है उनका समय परभुक्तान किया जाए प्रबंद्कों क्यों प्रबंद्कों को भी उची LIVE रास्ट मतलब क्या है हम रास्ट मतलब ते अंदर रहने वाला जो है उसके कारियों से रास्ट प्रभाइद होता है उसके कारियों से ही रास्ट का नाम होता है तो यदि हमारा व्यापार अच्छा विकास करेगा डेवलोप्मेंट करेगा तो रास्ट का भी विकास होगा इसका मतलब कि रास्ट के प्रति हमारा दाइत होता है कि हम हमारे समाज के हिस्से हैं यह सभी लोग समाज में रहते हैं उभोकता हो गया कर्मचारी हो गया अंसधारी हो गया सासन हो गया कुर्तिकरता स्वयम रिणदाता प्रवंध रास्त यह सभी समाज के अंग है समाजिक उत्तरदाई तो मतलब समाज के प्रतिय उत्तरदाई तो बनता है प्रबंद का यदि यह पांच नंबर में आए तो भी आप इसका अंसर विस्तार पुरवक लिख सकते हैं चलिए अब हमारे सामने एक नया पॉइंट आ रहा है प्रबंद समन वैसे रेलेटेड आ रह जिससे हमारा शरीर कि शुमन वै का सबसे सर्वत्तम उद्हारण है जिसके हमारे सरीर में अलग-अलग अंग है हाथ है,, पेर है,, मुँह है, कान है, नाक है, आख है यह सभी जो है यह अलग-अलग parts है जोकि अलग-अलग काम करते हैं लेकिन यह सब एक-दूसरे सिर जुड़े हुए एक दूसरे से रिलेटेड है यह बिना कोडिनेशन के यह कोई काम नहीं कर सकते हैं इसी प्रकार से प्रबंद की जो कारे हैं नियोजन संगठन नियुक्तिकरण निर्देशन नियंत्रन यह सभी कारे जो हैं इन सभी कारियों में समन्वाई सामिल है यह सभी कारेयों को जोड़ने वाला समन्वाई है बिना कोडिनेशन के जैसे एक कारेय दूसरे से रिलेटेड है नियोजन का कारेय जब तक नहीं होगा संगठन का कारेय नहीं किया जा सकता संगठन का कारेय पुरा नहीं होगा तब तक नियुक्तिका कारेय नहीं किया जा सकत profit screen मतलब इनके बीच में समनवय एक महतोपुर्ण कार्य है तो समनवय थे प्रव encryत कार्य में नहीं गिना क्योंकि समनवय थो इन प्रबंद का सार है उसका निचोड है वक हरे कारे में सामिल है जलिए देखते हैं इत गया है छंपनवय का साब्दिक अर्थ है आपसी टालमेल कि निकाले तो उसका अर्थात व्योसाई की विभिन्स गति वीदियोगों ह ov cam होने वाली जो अलग-अलग प्रकार की जितने भी एक्टिविटी काम जो होते हैं जैसे अ क्रय करना विक्री करना उत्तपाघन करना वित्ति की व्युस्था कर्मचारी से संबंद जितनी भी गतिविदिय होती हैं इन सभी गतिविदियों में सामन जस इस्थापित करने का काम किसका होता है समनवय का होता है जिससे उपकरम के उद्देश्यों को आसान इसे प्राप्त किया जा सके समन्वे होगा तभी तो उपकरम के उद्देश्यों को हम प्राप्त कर सकते हैं उपकरम का उद्देश्य है अधिक से अधिक लाप कमाना अब ये लाप कमाने के उद्देश्यों को हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं आप अधिक उत्पादन करेंगे लाब अधिक से अधिक आप लाब कैसे प्राप्त कर सकते हैं जब आप माल का अधिक विक्रे करेंगे माल का अधिक विक्रे कब होगा जब आपको उत्पादन होगा उत्पादन कब होगा जब आप उत्पादन करेंगे माल क्राय करेंगे तच्छा माल खरीदेंगे इसका मतलब क्राय विक्रय उत्पादन वित्त कर्मचारी ये सभी एक दुसरे से रिलेटेड है एक ने भी अपने हाथ खड़े कर दिये तो दूसरा आगे नहीं बढ़ सकता यदि क्राई डिपार्टमेंट ने माल खरीदा ही नहीं तो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट उत्पादन डिपार्टमेंट माल का उत्पादन नहीं कर पाएगा उत्पादन जो भाग उस माल का विक्रे कैसे करेगा तो कुल मिलाकर ये सारी जो क्रियाएं हैं व्यावसाई की विभिन गतिविदियों या क्रियाओं में सामन जिस इस्थावित करना जिससे की उपक्रम के लक्षों को प्राब्त किया जासा कि ये समन्वे कहलाता है एक परिवासा हेंड्री फ्योलने दी है किसी उपक्रम के कारे संचालन को सुविधा जनक एवं सफल बनाने के लिए वह उपक्रम मतलब व्यापार करने वाली संस्था उसके कारेओं को सुविधा जनक और सफल बनाने के लिए उसकी समस्त क्रियाओं में सामन जस्थापित करना ही समन्वे है अब मै आपको एक example देता है, जिसे हमारा सरीर एक उपकरम है, ठीक है, अब इसके अंदर जितने भी हम कारे करने वाले हैं, तो जो भी हम कारे करने वाले हैं, तो उस कारे करने के लिए हमारे जितने भी अंग हैं, उन सभी के बीच में सामन्जिस होना जरूरी है, कॉडिनेशन जरू सकता और यदि पेरों की इच्छा होगी जाने की उसके बावजुद यदि दूसरे अंगर यदि सहयोग नहीं करेंगे तो मैं नहीं जा सकता इसका मतलब सभी का कोडिनेशन जरूरी है तो किसी उक्रम की सकारे संचालन को सुविधा जनक और सफल बनाने के लिए उसकी समस्त किरियाओं में सामजिस इस्थाबित करना ही समनवे है समस्त किरियाओं में कॉडिनेशन जिरूरी होता है वही समन्वे कहलाता है विशेस्ता हैं देख लेते समन्वे की सबसे पहले विशेस्ता है समन्वे प्रवंद की एक सतत प्रकिरिया है इसका मतलब यह है कि समन्वे कहां सुरू होता है तो समन्वे की सुरुवात नियोजन से ही हो जाती है और नियंतरन तक चलती है नियोजन में भी समन्वे है संगठन में भी समन्वे है नियुक्तिकरण में भी समन्वे है नियोदेशन में भी समन्वे है और नियंतरन में भी समन्वे है इन सभी कारियों के अंदर समन्वे समाह समन्वे सुरू हुआ वह सतत चलता रहता है दूसरा समन्वे विभीन किरियाओं में एकता सुनिस्चित करता है वे समन्वे का काम ही है विभीन कारियों को जोड़ना उनमें एकता स्थापित करना जिससे कि एक दूसरे को जिसे वह एक रिले रेस होती ना आप लोगों ने देखा होगा रिले रेस में एक दोड़ता है हाथ में रिंग ले करके और फिर जो अगले थोड़ी दूरी पर जो खड़ा रहता है वो दूसरे को देता है दूसरा तीसरे को देता है तीसरा चोथे को देता और लास्ट में जो सबसे पहले पोच्ता वो विनर होता है तो एक पहले और दूसरे वाले के वीश में यदि सही कॉडिनेशन होगा तो वो टीम विनर हो सकती है कॉडिनेशन जरूरी एक दूसरे को समझना जरूरी है यदि पहला दूसरे को नहीं देगा दूसरा तीसरे को नहीं देगा तो काम वो कभी भी म समन्वय पूर्व निर्धारित लक्षों की प्राप्ति के लिए किया जाता है प्रबंद का कामी है पूर्व निर्धारन करना प्रबंद में सबसे पहले लक्षों का निर्धारन कियाता है तो समन्वय उसी का एक हिस्सा है समन्वय एक सरोवय अपक कार्य है मतलब सभी कारियों में फेला हुआ है समन में विभिनी क्रियाओं में आपसी सामंजे आपसी समझ पैदा करता है ये सभी क्या है हो गई उसकी विश्यस्ता है अब एक महतुपूर्ण प्रस्न आता है जो कि कई बार परिक्षाओं में पूछा गया है ये प्रस्ने की बारे में बच्चों को कंफ्यूजन भी रहता है उनको अंसर नहीं मिलता है इसलिए मैं इसका अंसर बहुत ही आसान सब्दों में आप लोगों के लिए बना करके लाया हूँ समन्वे प्रबंध का सार है इस कथन को सपस्ट कीजिए इसका अंसर आपको बहुत कम मिलेगा ये मैंने बुक में से उसको बनाया है समन्वे प्रबंध का सार है मतलब प्रबंध का निचोड है सार मतलब निचोड इस कथन को सपस्ट करना है देखिए बिना समन्वे के किसी भी कार्य को सफल नहीं बनाया जा सकता है कोई भी आपको कार्य करना है तो बिना समन्वय के आप उस कार्य को नहीं कर सकते इसका मतलब यह हुआ प्रबंद के अन्य कार्य जैसे नियोजन, संगठन, नियुक्तिकरन, निड़्देशन, एम नियंतरन आदी कार्यों से समन्वय की प्रकर्ती भिन्द है प्रबंद के जो प्रमुक कार्य हमने जो पांच कार्य देखे उनसे समन्वय अलग है कैसे अलग है? इसे प्रबंद का सोतंदर कार्य न मानते हुए उप्रोक्त कार्यों की सफलता से ही समन्वे की मौजुद्गी दिखाई देगी हमने प्रबंदी के प्रमुक कार्यों में पांच के बाद में छटवा कार्य समन्वे क्यों नी जोड़ा क्योंकि ये इनसे अलग है कैसा अलग है नियोजन का कार्य सफल हो गया फिस संगठन का कारेश Sushraya संगठन का कारे प्लिट हो गया नियूक्तिकर नियरदेशन नियंत्रन का ये पांचों कारे जहां सफल हो जाएंगे तो हम ये मान लेंगे कि समन्वय का कारे हो गया वह हमें दिखाय काहतनी व drinking यह इस्थ मतलब कि वह टीम वर्क उनों ने किया मतलब उनके बीच में अच्छा कौडिनेसन था कि समन्वय तो हुए अगया कि अंछा के वीच में कॉडिनेशन है समन्वय के महत्व को प्रतिपादित करते हुए कुंटज और ओडोनेल ने कहा है समन्वय प्रबंद का एक प्रथक कारेणन होते हुए उसका सार है तो यह प्रबंद की जो प्रकिरिया है यह प्रकिरिया यह पूरी हो गई इसका मतलाब कि समन्वय है मतलब वो समन्वे दिखने लग गया तो कुंटा जो ओ डोनेल क्या बलता है कि समन्वे प्रभंद्य का एक प्रथक कार्य न होते हुए उसका सार है इस कथन को हम निम्न बिंदों से भी समझ सकते हैं सबसे पहला संगठन में जब पहला व्यक्ति अपना कार्य पूर्ण करता है तभी दूसरे व्यक्ति का कार्य प्रारंब होता है अर्थात यहां पर पहले और दूसरे के बीच समन्वे अनिवार है अभी मैंने रेले रेले रेस वाला काम बताया था कि पहला व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को सोपता है तो संगठन मतलब व्यक्तियों का समु किसी कार्य को करने के लिए जो व्यक्तियों का समुई खटा हुआ है तो एक व्यक्ति जब अपना पहला कार्या पूर्ण करके दूसरे व्यक्ति को देगा तबoken दूसरा विक्ति कारे को आगे बढ़ायगा, तो एक विक्ति कारे को पूर्ण करता है, तबी दूसरे विक्ति कारे प्रार्म होता है, अरथात पहले और दूसरे के बीच में समणवे अनिवार है दूसरी बात निर्देश उपर से नीचे की और भीजे जाते हैं निर्देश अंतिम छोर तक पुर्ण रूपेंट तभी पहुँच सकता है जब सभी व्यक्तियों में आपस में ताल मेल होगा जो भी निर्देश होते हैं उच्छे इस तर से निमने इस तर तक आता है निर्देश तो जितने भी चेनल है कर्मचारियों की अधिकारियों की प्रबंदकों की तो उपर से नीचे जो निर्देश आ रहा है तो इन सभी प्रबंदकों के बीच में कर्मचारियों के बीच में तालमेल जरूरी है यदि उनके बीच में तालमेल नहीं होगा जैसे जो कड़ी होती है चैनल होती है तो वो कड़ी एक दूस्रे से जूड़ी होगी तबी तो वो कड़ी कहलाई की यदि बीच में दी वो कड़ी टूड़ गई इसका मतलब वो कड़ी नहीं है वो चेन नहीं इस रंखला नहीं है इसी प्रकार से जो संगठन है वो संगठन में बीच में दी ताल मिल नहीं होगा तो मेसेज जो है वो उपर से नीजे नहीं आएगा इसका मतलब उनके बेच में समनवे जरूरी है तीसरा है नियंत्रन का कार्य प्रबंद का जो अंतिम कार्य है नियंत्रन नियंत्रन का कार्य साधनों एवं मानवी प्रयासों से संतुलन इस्थाबित कर उत्पादित वस्तु की तुलना मान को सिखी जाती है नियंत्रन जो प्रबंद का अंतिम कार्य है उसका काम क्या है कि जो योजना बनेगी उस योजना के अनुरूप कारे हो रहा है या नहीं ये देखना किसी वेक्ति को एक निश्चित समय के लिए कारे दे दियागा कि आपको आदे घंटे में कारे पूरा करना है और इस इस क्वालिटी का काम करना है तो नियंद्रण का काम यह देखना है कि उतने निश्चिस समय में उसने वो कारे किया है नहीं मानकों से तुलना करना यदि कारे की परिणामों में विछलन आता है तो उसको आदे घंडे का काम दिया गया उसने उसको 50 मिनिट में किया तो 30 की जग 50 मिनिट लिया 20 मिनिट का अंतर आगया विचलन कहलाता है तो कमियों का पता लगाना कमियों को दूर करने के लिए मानुवी प्रयासों में समन्व इस्थापित किया जाता है तो यदि कोई कारे आपने डिसाइड किया कि मुझे ऐसा ऐसा कारे करना है उद्देश आपने उसका एक प्रमा बना लिया जैसे हमारा जब मकान बनता है तो मकान का हम नक्सा बनाते हैं अब आप नक्सा बना करके कई साइड में रखनी देते हैं मकान जैसे जैसे बनता जाता है तो आप उस प्रमा उससे जो नक्से से उसकी तुलना करते जाते हैं कि नक्से के अनुरूप बन रहा है या नहीं यही नहीं अंत्रण है नहीं तो मकान बनने के बाद यह आप नक्सा जहां कारी हो रहा वास्तिविक कारी न्गें तुल ना करते हैं इन में यिदि कहीं अंतर आता है वह विचलन कहलाता है Brent nouveau अनंतर है तो उस कमी को दूर करने के लिए इंजिनियर और मकान मालिकिन दोनों के विचिमें कोडिनेशन किया जाता है कि यह कमी है उसक्मी को दुर किया जाएं तो मैं प्रबंद के समस्थ कारियों से जुड़ा होता है के एक जो समनवा है प्रबंद के सभी कारियों से जुड़ा हुआ है अतह कहा जा सकता है कि समन्वे प्रबंद का तार है नियंत्रन से भी जुड़ा हुआ है संगठन से भी जुड़ा हुआ है नियोजन से भी जुड़ा हुआ है क्योंकि आप नियंत्रन का काम कब होगा जब नियोजन का काम होगा योजना नहीं होगी तो आप कैसे पता चला के कि आपको नियंत्रन किसका करना है संगठन से तो जुड़ा हुआ है निर्देश से जुड़ा हुआ है नियंतरन से जुड़ा हुआ है इसका मतलब प्रबंद जो समन्व है वो क्या है प्रबंद का सार है तो यह बहुत important question है जो कि आज हमने इसको समझाए चलिए अब इस unit का सबसे last question उसका महत्व देख लेते ह है कि समन्व का क्या महत्व है वही अभी हमने जो question पड़ा उसका महत्व आ गया व्योसाई की द्रस्टी से एक उक्रम के लिए समन्व के महत्व को निम्न प्रकार से हम जान सकते सबसे पहला विशिस्टी करण के लिए आवस्यक सबसे पहला महत्व है विशिस्टी करण समन् तो विसिस्टी करण के अंतरगत क्या किया जाता है मुख्य किरिया को अनेक उख किरियाओं में बाट दिया जाता है जो कोई एक कार्य है उस कार्य को छोटे-छोटे कार्यों में बाट दिया जाता है एक कार्य को दस कार्य में बाट दिया समन्वे के द्वारा इन समस्त किरियाओं में तालमेल इस्थापित किया जाता है विसिस्टी करण मतलब जैसे मानलो हमारे घर में साधी का कारे है ये प्रमुक कारे हो गया एक कारे है साधी अब उस साधी में कौन-कौन से कारे करना है तो साधी में जितने भी कारे होने वाले हैं उन सारे कारेों को बाट देना बारात की विवस्ता करना, महमानों की विवस्ता करना, भोजन की विवस्ता करना, मंडप की विवस्ता करना ये सारे कार्यों को अलग-अलग बाड़ दिया जाता है और वो सबी कार्य जो छोटे-छोटे कार्य है वो उस कार्य में expert व्यक्ति को सोब दिया जाता है कार्य एक है साधी उसमें जो साधी वाले कार्य को छोटे-छोटे कार्य में बाड़ दिया गया और उन छोटे-छोटे कार्यों को एक special व्यक्ति को सोब दिया गया जो कि उस कार्य में expert है जो कि उस कार्य को अच्छी तरहं से कर सकता है इसे ही विशिश्टी करण कहा जाता है विशेश व्यक्ति को विशेश कारे सोपना या योग्य व्यक्ति को योग्य कारे सोपना तो आपको इलेक्ट्रिक का काम है तो आप इलेक्ट्रिक का कारे इलेक्ट्रिसीन से ही करवाएंगे तभी वो आपका कारे सही होगा, मतलब योग्य विक्ति को योग्य कारे सोपना, यह भी सिस्टिकरण कहलाता है, अब आपने जो अलग-अलग कारे सोपे हैं, कोई मंडप का काम कर रहा है, कोई बारात की विस्था कर रहा है, कोई भोजन की विस्था कर रहा है, कोई महमानों क आतितियों के सत्कार की वश्ता कर रहा है, लेकिन इन सभी के बीच में coordination जरूरी ही कि नहीं, सभी यदि अपना अपना भागे करेंगे तो क्या होगा, वि बोजन बनाने वाले को बारात वाले से coordination रखना पड़ेगा, बोजन बनाने वाले को महमानों से कॉडिनेशन रखना पड़ेगा मंडप से कॉडिनेशन रखना पड़ेगा कि किस समय कौन सा काम करना है ये सभी एक दूसरे से धागे से बंदे हुए हैं एक दूसरे से उनको जानकारी लेता है रहना पड़ेगी कि बोजन कब देना है कितन साधी का जो एक कारे नहीं हो सकता इसका मतलब विशिष्टी करण में भी जो हमने अलग-अलग कारे बाड़ दी है तो वो सभी कारे एक दुसरे से उनमें तालमेल जरूरी है बिना तालमेल के कारे नहीं हो सकता यह समन्वे का सबसे पहला महत्व है विशिष्टी करण के सकता है दूसरा है साधनों के उचित उपयोग के लिए वे आपके पास साधन है लेकिन उन साधनों का आपको यदि सही तरीके से उपयोग करना है तो आपको समन्वे जरूरी है पिमित साधनों से अधिक उत्पादन प्राप्त करना संस्था का उद्दीश से होता है हर एक संस साधनों का उचित उपयोग करना यह उनका उद्दे से होता है उत्पादन के साधनों के बीच उचित तालमेल हो तभी कम लागत में अधिक उत्पादन प्राप्त किया जा सकता है आपके पास जितने भी उत्पादन के साधन है यदि आपके पास उनमें आपसी तालमेल है तो आप कम साधनों में भी प्रयाप्त उत्पादन कर सकते हैं तीसरा है एक्ता इस्थापित करना बिना समन्वे कि आप उनके बीच में एक्ता इस्थापित नहीं कर सकते करमचारियों की मद्य उच्छी तालमेल से उनमें एक्ता संभव होती है यदि तालमेल है, मतलब उनके बीच में एक्ता है, और यह एक्ता सामुहिक प्रयास का प्रथम सुत्र है, कहीं भी समूह में यदि कारी होगा, तो उनके बीच में यूनिटी जरूरी है, एक्ता जरूरी है, और सामुहिक प्रयास का जो प्रथम सुत्र ही है, एक्ता, सामुहि को याद होगा हमारे देश में जो अंग्रेजों का 200 वर्सों तक सासन रहा उसके पीछे का कारण क्या आए कि मुठी भर जो अंग्रेज थे वह मुठी भर अंग्रेजों ने भारत इतने बड़े देश की ऊपर 200 वर्सों तक तो क्या हमारे देश में वीरों की कमी ठी क्या हमारे देश में यॉद्धाओं की कमी ठी की दोसों लोगों को हराणे का साहस नहीं था क्या हाल लेकिन जो विद्देश से जो अंग्रेज आये थे 200 उनके बीच में एकता थी unity ठी ऊप हमारे देश जो इतना बड़ा जो देश था वो अनेक क्या बोलेंगे अनेक खंड में बटा हुआ था अलग-अलग टुकड़े थे हर 10 किलोमेटर 20 किलोमेटर पर एक राजा था और वो सब अपनी-अपनी राज्य को ले करके बैठे वे थे और सभी एक दूसरे से जगट रहे थे मतलब उनके बीच में यूनिटी नहीं थी एक राजा यदे अंग्रेजों से लड़ने आता तो दूसरा राजा उसके अपोजीट हो जाता था और इसी कारण से इसी जो उनसी एक अंग्रेजों का नारा था विभाजन वाला खुड डालो और सासन करो की निति ये उनकी सब्से बड़ी पॉलेसी थी उनने कभी भी राजाओं को एक नहीं होने दिय और इसी कारण वो दोसो वर्षव तक सासन करते रहे दोसो लोग वों ने दोसो वर्षव तक सासन किया जबकि यदि सभी मिल करके या फिर एक भी राजा तनमन्धन से अंग्रेजों का सामना करता तो उनको समुद्र में फेक सकते थे क्योंकि ब्रिटेन से इंग्लेड से इतनी दूर से सेना यहां तक आने में समुद्र उनको पार करके आने में बहुत समय लगता कप के हरा सकते थे लेकिन इन सभी के पीछे एक ही बात है और वो है यूनिटी एक्ता आप कितना भी बड़ा काम कर रहे होंगे लेकिन सम्हु में यदि एक्ता नहीं होगी प्रथम सुत्र एक्ता है यूनिटी नहीं होगी तो आप कभी भी काम को सफल नहीं कर सकते एक्ता इस प्रते कारे दुसरे कारे की उपर निर्भर है प्राय संस्था में कारे करने वाले प्रतेक व्यक्ति की किरियाएं एक दुसरे पर निर्भर हो रहती है प्रत्य व्यक्ति की जो किरिया है दुसरे पर डिपेंडेंड है एक व्यक्ति के कारे का प्रभाव दुसरे व्यक्ति के कारे पर पढ़ता है अतह उक्रम के सभी विभागों में आपसी समन्वय होता है उक्रम के सभी विभागों में आपसे समन्वय होते ही क्योंकि एक विभाग काम करेगा तभी उसका दूसरा विभाग दोनों एक दूसरे से जुड़े या जितने भी विभागे सब एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं तो परस्पर निर्भरता इस्थाबित करने के लिए प्रबंद किये कारियों के सार के रूप में एकता इस्थाबित करने के लिए साधनों की उचीत उपयोग के लिए और विस में चोहान एकडमी खंडवा के एप के ऊपर आपको मिल जाएंगे और यह पूरी 12 यूनिट के पीडियाप आपको 100 रुपे में केवल उपलब्द हैं तो हमारी पहले यूनिट यहां पर कंपलीट होती है आप इन वीडियो को बार बार देखी तो आप यहीं कोस्चन के अंसर आपको परिक्षाव में लिखना है जो हम चैप्टर पढ़ने के वज़ा है हम सीधे सीधे कोस्चन का अंसर ही देख रहे हैं ठीक है और उसी के माध्यम से मैं आपको चैप्टर को समझात सब्सक्राइब जा रहा हूं तो आप इन वीडियो को बार बार देखिए ताके यह पहली यूनिट हमारी कंप्लेट होगे कल हम फिर में एक नया वीडियो लेकर करके आऊंगा अगली यूनिट का ठीक है तब तक के लिए बाई थेंक्यू अगलोग बाई दीक है तो आपको बाई रहा हूं